Hello friends, welcome to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं मटर पनीर, बिना काजू, बिना दही, बिना क्रीम के, होटल से भी ज़्यादा स्वादिष्ट। तो आइए हम शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने मटर ले ली है, प्याज, हरी मिर्च, लहसुन, अदरक, टमाटर और ये पनीर के क्यूब्स। हम पैन में तेल गरम करते हैं। इसमें हम पनीर के क्यूब्स डाल देते हैं। इसे हम हल्के हाथों से भूंज लेते हैं। दूसरी तरफ़ हम मटर को उबालने के लिए गैस पर पानी चढ़ा देते हैं। इसमें एक चम्मच मैंने चीनी डाल दी है, जिससे मटर का कलर एकदम हरा कलर का हो जाएगा। ये मैंने क्यूब्स को हल्की ब्राउन किया है। मैं थोड़ा ज़्यादा ब्राउन करूँगी, क्योंकि मेरे घर में सब थोड़ा ज़्यादा ब्राउन करके खाते हैं तो मैंने थोड़ा ब्राउन ज़्यादा किया है। अब मैं हल्का सा तेल ले लूँगी। आधा चम्मच जीरा डाल दिया। इसके अंदर मैं प्याज डाल दे रही हूँ, हरी मिर्च, आलू, लहसुन सब कुछ मैंने डाल दिया है और टमाटर भी डाल दूँगी। इसे हल्के हाथ से थोड़ा फ्राई कर लीजिए। इसे हम ढक देते हैं। दूसरी तरफ़ पानी गर्म हो चुका है। मैंने मटर को उसके अंदर डाल दिया है। इसे मैं पाँच मिनट तक पकाऊँगी। मसाला यहाँ अच्छी तरह से भुन चुका है।
अब मैं गैस बंद कर देती हूँ। इस मसाले को हम थोड़ा ठंडा कर लेंगे। मटर हमारी उबल चुकी है, इसे छान के हम दूसरे बर्तन में रख लेते हैं। हमारा मसाला ठंडा हो गया है। अब ग्राइंडर के जार में हम इसे पीसने के लिए रख, ले लेते हैं। कढ़ाई में मैं ऑयल डालूँगी। तेल ज़्यादा गर्म ना हो, उससे पहले ही लाल मिर्च और ये दालचीनी मैंने डाल दी है। एक से डेढ़ चम्मच मैं लाल मिर्च डालूँगी, आधी चम्मच हल्दर और ये गरम मसाला। तेल ज़्यादा गरम ना हो, इसका आप ध्यान रखिएगा, नहीं तो मसाले जल जाएँगे। टमाटर प्याज की जो प्यूरी बनाई है, उसे हम इसके अंदर मिक्स कर देते हैं और इसे अच्छी तरह से हम भूंज लेंगे। इसे हम थोड़ी देर के लिए ढककर इसे अच्छी तरह से इसका कलर आने तक इसे भूंजेंगे। ये देखिए, मसाला अच्छी तरह से भूंज गया है। इसमें हम दो कप जितना पानी डाल दिया है और अच्छी तरह से इसे हम चला देंगे। उबाली हुई मटर को मैं इसके अंदर डाल देती हूँ। ये मैंने सेंधा नमक डाला, डेढ़ चम्मच। इसे चला लेंगे। अब पैन को ढक देती हूँ। आप देखिए, इसमें उबाल आ चुका है।
इसमें मैं पनीर के क्यूब्स डाल देती हूँ। अब हम सब्ज़ी को अच्छी तरह से चला लेते हैं और लीड को ढक देते हैं, सब्ज़ी अच्छी तरह से पक जाए। ये देख ये देखिए हमारी मटर पनीर अच्छी तरह से पक गई है। अब इसे मैं सर्विंग बाउल में रख देती हूँ। आप इसे नान, पराठा, रोटी किसी के भी साथ खाएँ, बहुत ही स्वादिष्ट लगेगी। मैंने इसे पराठे के साथ सर्व किया है और जीरा राइस और सलाद रखा है। आप इसे किसी के भी साथ खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी रहेगा, चाहे रोटी हो, चाहे नान हो, चाहे कुलचे हो, बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा। आप भी ये रेसिपी घर पे बनाइए और अपने अनुभव मेरे साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.